आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं roop mantra ayurvedic cream के बारे में। तो roop mantra क्रीम क्या है, इसके अंदर प्रमुख घटक द्रव्य क्या क्या होने वाले हैं कौन कौन सी कंडीशंस में आपके डॉक्टर द्वारा आपको ये लिख के दिया जाता है, इसको यूज़ करने से आपको क्या लाभ होने वाला है, किस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं, इसको लगाने के बाद आपको क्या क्या साइड इफेक्ट होने वाला है, इसका मूल्य कितना है, कहाँ से आप इसको खरीद सकते हैं, पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं YouTube channel venkatesh h pujar और मैं हूं डॉक्टर venkatesh h pujar। आइए आज की चर्चा को शुरू करते हैं। तो देखिए, roop mantra जो है यह एक आयुर्वेदिक प्रोप्राइटरी मेडिसिन है या फिर आयुर्वेदिक प्रोप्राइटरी इसको क्रीम बोल सकते हैं। आयुर्वेदिक प्रोप्राइटरी मेडिसिन क्या होता है? जिन मेडिसिन के बारे में हमारे आयुर्वेदिक संहिताओं में, टेक्स्ट बुक्स में कहीं उल्लेख नहीं मिलता, पर्टिकुलर फार्मास्यूटिकल कंपनी वाले हर्बल ingredients को यूज़ कर कर अपना एक नया फार्मूलेशन बनाते हैं, उसका टेस्टिंग कराते हैं, उसका अप्रूवल लेते हैं, उनके पास इसका मालिकाना हक होता है, इसलिए इसको आयुर्वेदिक प्रोप्राइटरी मेडिसिन बोला जाता है। तो देखिए, इस क्रीम का उपयोग किया जाता है आपको जो सूर्य की हार्मफुल रेज होती हैं, सूर्य की हार्मफुल किरणें होती हैं, उससे बचने के लिए। और ये क्रीम आपके चेहरे को निखारता है और आपके चेहरे में एक चमक लाता है। अगर हम इसके घटक द्रव्य की ingredients की बात करें तो देखिए, प्रति 10 ग्राम क्रीम के अंदर घृता कुमारी एलोवेरा 5% रहता है, तुलसी 2% रहता है, हरिद्रा यानी हल्दी 1% रहता है और इसमें गाजर 1% रहता है, सेब 1% रहता है, नींबू 1% रहता है, खीरा 1% रहता है, बादाम 1% रहता है, द्राक्षा 0.5% रहता है और इसमें मुलेठी 0.5% रहता है, नीम 0.5% रहता है, चंदन 0.5% रहता है और बाकी इसमें क्रीम बेस होता है बाकी का। और इसके अंदर किसी भी तरीके का केमिकल केमिकल नहीं मिलाया जाता है। तो आइए अब हम जान लेते हैं कौन-कौन सी कंडीशंस में आपके डॉक्टर द्वारा आपको ये लिख के दिया जाता है, इसको लगाने से आपको क्या-क्या फ़ायदे होने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले इसको एक्ने यानी यदि आपको पिंपल्स की समस्या है उसको ठीक करने के लिए डॉक्टर द्वारा लिख के दिया जाता है। यदि आपको हाइपर पिगमेंटेशन मतलब आपकी त्वचा में किसी भी तरीके का बहुत डार्क दाग धब्बा हो गया है, उसको हटाने के लिए इसको यूज़ किया जाता है। ये देखिए, एक तरीके से स्किन मॉइस्चराइजिंग का काम करता है, स्किन के डीप लेयर्स में जाता है और स्किन को हाइड्रेट करता है और आपकी जो सूखी सूखी त्वचा होती है उसको मुलायम बनाता है। और ये जिन लोगों को एक्ने होने के बाद मतलब पिंपल्स की समस्या होने के बाद जो स्किन की त्वचा जो होती है आपकी, उसमें हल्का हल्का जो सूजन इन्फ्लेमेशन होता है उसको भी कम करने के लिए ये काम करता है। और ये देखिए, आपके चेहरे पर जो व्रिंकल झुर्रियाँ होती हैं उसको कम करता है।
और आपकी त्वचा में जो लाइनिंग्स मतलब दरारें पड़ जाती हैं, उसको ठीक करने के काम करता है और आपकी जो स्किन एजिंग हो जाती है, उसको भी ठीक करता है। स्किन एजिंग क्या होती है? देखिए, स्किन ऐसा दिखता है जैसे कि आपकी बहुत एज हो गई हो तो ऐसे में आपकी स्किन को अच्छा करने का काम करता है। और ये आपकी स्किन टोन को इम्प्रूव करता है। देखिए, स्किन टोन इम्प्रूव करने का मतलब मैं यहाँ गोरा करने वाला क्रीम नहीं बता रहा हूँ। तो देखिए, डस्ट के कारण, पोल्यूशन के कारण जो आपका नेचुरल स्किन कलर होता है वो कभी-कभी डल पड़ जाता है। तो ऐसे कंडीशन में उस स्किन टोन को ये बढ़ाता है, नेचुरल स्किन को बाहर लाने का काम करता है। और ये देखिए, इसमें बहुत सारे विटामिन और एंटीऑक्सीडेंट से भरा होता है ये क्रीम, तो आपकी त्वचा को नरिश करने का भी काम ये करता है। आइए अब हम बात करते हैं किस तरीके से आप इस क्रीम को यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपको आपका जो फेस है उसको गुनगुने पानी ल्यूक वार्म वाटर से अच्छे से धो लेना है। उसके बाद आपको एक साफ टॉवल लेना है, उससे अच्छे से पोंछ लेना है। इस क्रीम को लगाने से पहले आपकी जो त्वचा है एकदम साफ होनी चाहिए, उस पर पानी वगैरह नहीं होना चाहिए। उसके बाद हल्का सा स्मॉल क्वांटिटी में आपको क्रीम आपके हाथ पे ले लेना है। उसके बाद उसको फेस पर लगाकर कुछ सेकंड के लिए वहां पर सर्कुलर मोशन करना है। सर्कुलर मोशन में आपको अच्छे से वहां मसाज कर लेना है। इस क्रीम को देखिए आप दिन में दो बार यूज कर सकते हैं, सुबह एक टाइम, रात को एक टाइम आप इसको यूज कर सकते हैं, या फिर जैसे आपके डॉक्टर आपको इसको यूज करने को बोल रहे हैं उस तरीके से भी आप इसका यूज कर सकते हैं। आइए अब हम बात करते हैं इससे होने वाले साइड इफेक्ट के बारे में। तो देखिए, इसमें कोई भी केमिकल नहीं होता है, सब हर्बल ingredients ही रहते हैं, तो इससे किसी भी तरीके का आपको साइड इफेक्ट नहीं होता है। आइए अब हम बात कर लेते हैं इसके मूल्य के बारे में। तो देखिए, ये आपको एक सौ छह रुपये में, वन हंड्रेड सिक्स रुपीज़ में 30 ग्राम का ट्यूब मिल जाता है roop mantra का। अगर इसकी availablity की मैं बात करूं तो देखिए, यदि आपके पास आपके डॉक्टर द्वारा लिखा गया प्रिस्क्रिप्शन है, आप इसको आपके नज़दीकी आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर, आयुर्वेदिक फार्मेसी या फिर किसी भी जनरल फार्मेसी में आसानी से पा सकते हैं। आशा करता हूं वीडियो में दी गई जानकारी आप सभी को अच्छे से समझ में आ गई होगी। यदि आप आगे भी इसी तरह के मेडिकल वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। वो जो आपको लाल वहाँ आइकन दिख रहा है उसको दबा दीजिए, उससे हमारे आगे आने वाली सारी वीडियोस आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाएंगी। यदि ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक का बटन दबाएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें या फिर जिनको इस वीडियो की ज़रूरत है उनके साथ आप इसको शेयर कर सकते हैं। वीडियो को देखने के बाद आपके मन में कोई भी डाउट है हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, मैं उसका उत्तर देने का प्रयत्न करूंगा। जैसा कि मैं हर वीडियो में बोलता हूं, कोई भी मेडिसिन डॉक्टर के कंसल्टेशन के बगैर नहीं लेनी है। मेडिसिन हमेशा डॉक्टर के सुपरविजन में ही लेनी है। ये वीडियो इन्फॉर्मेशन के लिए बनाई गई है। तो मिलेंगे आप सभी से अगले वीडियो में कुछ नए विषय के साथ। टिल then take care, धन्यवाद।